चेनाब रेलवे ब्रिज, जो भारत ही नहीं, बल्कि दुनिया का सबसे ऊँचा रेलवे ब्रिज है। इससे पहले यह रिकॉर्ड चाइना के पास था, अब ये रिकॉर्ड भारत के पास है। भारत का ये चिनाब ब्रिज जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है और इसका निर्माण अब भी जारी है। ये ब्रिज कब तक बनकर तैयार हो जाएगा, इसे बनाने में कितने पैसे खर्च हुए, साथ ही इस पुल को बनाने में किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ा, इन सभी सवालों के जवाब जानेंगे। स्वागत है आपका वीएस मोटिवेशन के एक और एपिसोड में। मैं हूँ विकास और आप देख रहे हैं इंडियन फैक्ट वन। दरअसल कोकण रेलवे कॉरपोरेशन के अनुसार इस ब्रिज को बनाने में कुल चौदह करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस पुल का निर्माण कार्य अगस्त 2004 में शुरू हुआ था और 2008 तक इसका काम पूरी तरह से बंद हो गया। फिर दो साल बाद साल 2010 में इसका काम दोबारा शुरू हुआ, जो कि आज तक जारी है। इस ब्रिज के बेस वर्क का काम साल 2017 में पूरा हुआ। फिर चिनाब ब्रिज के मेन आर्क का काम साल 2021 में अप्रैल में पूरा हुआ। इंजीनियर्स का कहना है कि ये ब्रिज बहुत ही मजबूत बनेगा, ये अगले 120 सालों तक ऐसा ही रहेगा। हिमालय के जिस हिस्से में ये ब्रिज बनाया जा रहा है, वहाँ हवा भी 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है। इसीलिए इस ब्रिज को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये 260 किलोमीटर प्रति घंटा की हवा को झेल सके। इस ब्रिज की टोटल हाइट तीन सौ उनसठ मीटर है, जो पेरिस के एफिल टावर से 35 मीटर ज़्यादा ऊंचा है। ये ब्रिज जॉन भी लेवल का भूकंप झेल सकता है। जॉन भी बहुत ही हाई लेवल का भूकंप होता है, जो पहाड़ी क्षेत्र में होता है। साथ ही ये ब्रिज बम ब्लास्ट को भी सह सकता है। ये थी इस ब्रिज की खासियत। आइए अब जानते हैं कि इस ब्रिज को बनाने में किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ा। इंडियन रेलवे के अनुसार चिनाब रेल ब्रिज का कंस्ट्रक्शन रेलवे प्रोजेक्ट के लिए अब तक का सबसे बड़ा चैलेंज था। इंजीनियर्स का मानना है कि ये ब्रिज हिमालय के चुनौतीपूर्ण इलाके में एक इंजीनियरिंग चमत्कार के जैसा है। इस पुल का निर्माण भूकंपीय क्षेत्र में किया गया था और सबसे बड़ी चुनौती कंक्रीट के नींव का सही डिजाइन तैयार करना था। नींव का क्षेत्र आधे फुटबॉल मैदान के आकार का है। इस ब्रिज की नींव आठ रिएक्टर तक के भूकंप को झेल सकता है। आर्क ब्रिज को बनाने में अट्ठाईस हजार टन स्टील का इस्तेमाल किया गया है, जो झटके को एब्जॉर्ब करने में मदद करेगा। इस आर्क ब्रिज को बनाने में 300 सिविल इंजीनियर्स और 1300 से ज़्यादा वर्कर्स ने लगातार काम किया था, जिसके बाद आर्क का काम अप्रैल 2021 में पूरा हुआ। हालांकि नींव और आर्क का काम पूरा हो चुका था, लेकिन सुरंग का निर्माण अभी भी बाकी था और यहाँ चुनौती एक दो नहीं बल्कि सैंतीस सुरंगें बनाने की थी। आमतौर पर सभी सुरंगें डी आकार की होती है, लेकिन हिमालय में डी आकार के सुरंग बनाना नामुमकिन था, इसीलिए यहाँ घोड़े के नाल के आकार का सुरंग बनाना शुरू किया गया। ये सुरंग ढीली मिट्टी को दूर करने में मदद करता है। इस ब्रिज की ऊंचाई के बारे में कहा गया है कि अब इस पुल को और ऊंचा नहीं किया जा सकता, लेकिन हम भविष्य में इससे भी ज्यादा ऊंचा पुल जरूर बना सकते हैं। इस ब्रिज के सुपर स्ट्रक्चर का काम अगस्त 2022 में पूरा हो चुका है। चिनाब ब्रिज के बनने के बाद इंडियन रेलवे का main rail network Kashmir valley से जुड़ जाएगा। ये ब्रिज उधमपुर, श्रीनगर और बारामुल्ला के बीच एक लिंक का काम करेगा। कटरा से बनीलाल तक का रेलवे ट्रैक, जिसकी लंबाई 111 किलोमीटर है, ये रेलवे ट्रैक इस चिनाब ब्रिज के कारण इंडियन रेलवे के मेन ट्रैक के साथ जुड़ जाएगा और ये 111 किलोमीटर लंबा track J U S B R L का एक पार्ट है।
जिसका फुल फॉर्म है जम्मू उदयपुर श्रीनगर बारामुल्ला रेलवे लिंक। इस प्रोजेक्ट की कुल लागत अट्ठाईस हजार करोड़ है। भारत के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है J U S B R L परियोजना का काम जनवरी 2024 तक पूरा हो जाएगा, जिसके बाद चिनाब रेलवे ब्रिज पर ट्रेनों का आवागमन शुरू हो जाएगा। चिनाब ब्रिज पर ट्रेनें 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल सकेगी। चिनाब रेलवे ब्रिज अपने आप में बहुत ही खास है, क्योंकि ये पूरी दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है। वैसे आप इस रेलवे ब्रिज के बारे में क्या कहना चाहते हैं, अपने राय कमेंट बॉक्स में दीजिए। और ऐसे ही एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़िए, क्योंकि मैं हर दिन ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंटेंट लाता हूँ। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नई एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।